सीरियल में आगे आप देखेंगे सवी और ईशान करीब आएंगे और रामनवमी के दिन होगा इन दोनों का महामिलन। दरअसल सवी चिन्मय दादा के लिए शिखा का प्यार देखकर, एक पति के लिए पत्नी का प्यार देखकर बहुत ज़्यादा पिघल गई है। और जब ईशान ने कहा था चिन्मय दादा से कि मेरी पत्नी के लिए कुछ बोलोगे तो मैं नहीं सुनूंगा, तो ये बात सवी के दिल को छू गई है। और अब सवी ने फैसला कर लिया है कि उनकी ताई ठीक होने के बाद भी वो भोसले हाउस को छोड़कर नहीं जाएगी और ना ही ईशान से रिश्ता ख़त्म करेगी। सवी ईशान को इम्प्रेस करने के लिए एक बहुत ही सुंदर ड्रेस पहनती है। ईशान शॉक्ड हो जाएगा, लेकिन साथ में सवी की तरफ अट्रैक्ट भी होगा। अब देखना ये दिलचस्प होगा कि ईशान और सवी के बीच में क्या होगा। क्या दोनों रामनवमी के दिन एक पति पत्नी के रूप में बंधेंगे या फिर ईशान सवी पर गुस्सा होगा? तो दोस्तों, अपने फेवरेट सीरियल की ऐसी चटपटी खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।